जय हिंद दोस्तों। दोस्तों economically weaker section certificate से रिलेटेड candidates ने कुछ क्वेरीज रेज की हैं। कुछ क्वेरीज उन्होंने मेरे वीडियो के कमेंट बॉक्स में मेंशन की, जो वीडियो मैंने बनाया था economically weaker section से रिलेटेड, जिसमें मैंने डिटेल डिस्कशन किया था, सारी कंडीशंस मैंने डिस्कस की थी, क्वेश्चंस उन्होंने मुझे मेल किए हैं। इन सारी क्वेरीज को मैं लेके आया हूँ इस वीडियो में। मैं एक एक क्वेश्चंस को डिस्कस करूंगा और उन्हीं क्वेश्चंस की रिप्लाई में मैं सारे रूल्स और कंडीशंस को आपके साथ डिस्कस करूंगा और कोशिश करूंगा कि आपकी सारी क्वेरीज इस वीडियो के माध्यम से क्लियर हो जाए।
क्वेश्चन है जिसमें कैंडिडेट पूछते हैं कि उनकी Family Income 7.9 लैक्स है, तो क्या वो ews के एलिजिबल है या नहीं? जी हाँ, आप बिल्कुल एलिजिबल हैं, क्योंकि आपकी Family Income 8 लाख से कम है, जो कि क्राइटेरिया है, तो आप ews के लिए एलिजिबल हैं। क्वेश्चन है जिसमें कैंडिडेट बोलते हैं कि मेरी मदर आंगनवाड़ी में वर्कर है और उनकी सैलरी 7000 है और एनुअल इनकम टोटल 95,000 है, तो क्या वो ews के एलिजिबल है? बिल्कुल आप एलिजिबल हैं, क्योंकि आपकी अगर मदर ही एक सोर्स ऑफ इनकम है और उनकी टोटल एनुअल इनकम 95,000 है, जो कि 8 लाख रुपए से कम है, तो आप ews के लिए एलिजिबल हैं। बट आप देख लीजिए कि बाकी सारी कंडीशंस आप फुलफिल करते हो, क्योंकि income criteria के पॉइंट ऑफ व्यू से तो आप एलिजिबल हैं, आपको अपनी बाकी सारी कंडीशंस वेरीफाई कर लेनी होंगी ews के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें कैंडिडेट बोलते हैं कि अगर लड़के की शादी हो गई है तो क्या फादर का इनकम भी ऐड होगा 8 लाख के क्राइटेरिया में? जी हाँ, बिल्कुल होगा, जैसा मैं बिल्कुल होगा, क्योंकि ews की जो income criteria की कंडीशन है उसमें आपकी Family Income काउंट होती है और Family Income में इंक्लूड होते हैं कैंडिडेट, कैंडिडेट के मदर, फादर, कैंडिडेट के सिबलिंग्स यानी भाई बहन उनकी जिनकी एज 18 साल से कम होती है, कैंडिडेट्स के स्पाउस और उसके बच्चे अगर वो 18 साल से कम है, कि इनकम मिला के 8 लाख में क्राइटेरिया लिया जाता है। मैरिज होने के बाद आपके जो स्पाउस है उनकी इनकम, साथ ही साथ आपके फादर की इनकम इसमें ऐड होगी। याद रखें ews में Family Income काउंट होती है और फैमिली में कौन-कौन मेंबर्स काउंट होते हैं ये मैंने आपको डिटेल वीडियो में बताया था, जिसका मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप उसको देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कैंडिडेट बोलते हैं कि मेरे पिताजी की प्रॉपर्टी 5 एकड़ से ज़्यादा है, एक घर भी है 1000 फीट का, शायद उन्होंने लिखा नहीं पूरा लेकिन शायद यही बोलना चाहते हैं। साथ ही साथ ये बोलते हैं कि हम 2 भाई और 3 बहन हैं और सभी 18 साल से बड़े हैं, 2 बड़ी बहनों की शादी हो चुकी है। इस परिस्थिति में क्या मैं ews में आऊँगा अगर प्रॉपर्टी में 5 से भाग देने पर सीलिंग के अंदर आ जाए तो? देखिए, अगर आपके फादर की प्रॉपर्टी 5 एकड़ से ज़्यादा है और आपका घर थाउजेंड स्क्वायर फीट से ज़्यादा का है तो आप EWS Criteria को फुलफिल नहीं करते हैं, क्योंकि EWS के क्राइटेरिया के हिसाब से आपकी प्रॉपर्टी, आपकी और आपके फादर की प्रॉपर्टी पाँच एकड़ से कम होना चाहिए। साथ ही साथ जो आपका रेजिडेंशियल फ्लैट है वो थाउजेंड स्क्वायर फीट से कम होना चाहिए। इन कंडीशंस को ध्यान में रखते हुए आप EWS के लिए एलिजिबल नहीं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कैंडिडेट पूछते हैं कि क्या इनकम सर्टिफिकेट की ज़रूरत होती है या नहीं। बिल्कुल होती है, क्योंकि EWS Criteria में इनकम एक मेजर कंपोनेंट है डिसाइड करने के लिए कि आप एलिजिबल हैं या नहीं, और इसमें Family Income की बात होती है। तो इसमें आप जिस जिस कैंडिडेट की इनकम को क्लेम करते हैं उसका इनकम सर्टिफिकेट आपको प्रोड्यूस करना पड़ेगा और ये प्रूफ करना पड़ेगा कि आपकी जो Family Income है वो आठ लाख से कम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें कैंडिडेट पूछते हैं कि मुझे अगली साल ssc cgl का एग्जाम देना है तो मुझे EWS का सर्टिफिकेट कब बनवाना चाहिए।
इसमें देखिए, अगर आपको नेक्स्ट ईयर में एग्जाम देना है तो नेक्स्ट ईयर में वैलिड EWS certificate आपको चाहिए होगा। इसको सिंप्लीफाई करके समझते हैं। अगर आप 2022-2023 फाइनेंशियल ईयर में कोई एग्जाम देते हैं तो नेचुरली इसी पीरियड में, यानी कि 2022-23 जो फाइनेंशियल ईयर है, इसमें आपके पास वैलिड EWS certificate होना चाहिए। जिस साल में भी आप EWS का रिजर्वेशन क्लेम करते हैं उस वक्त आपके हाथ में वैलिड सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आप 2022-23 में किसी एग्जाम में अपियर हो रहे हैं और आप क्लेम करते हैं EWS रिजर्वेशन के लिए, तो उस समय उसी पीरियड का वैलिड सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, यानी 2022-23 का वैलिड सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। और जो validity का पीरियड है वो फाइनेंशियल ईयर है, यानी कि 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च तक। तो 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च के बीच में जो भी एग्जाम होंगे, जहां पे भी आप क्लेम करेंगे कि मैं EWS रिजर्वेशन अवेल करना चाहता हूं, तो इस पीरियड में आपके पास वैलिड सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो आपके क्वेश्चन का जवाब है कि अगर आप नेक्स्ट ईयर यानी कि 2022-23 में एग्जाम में अपेयर होना चाहते हैं तो 2022-23 का वैलिड EWS certificate आपके पास होना चाहिए। और आप जानते हैं कि EWS certificate की validity एक साल की होती है, यानी एक फाइनेंशियल ईयर की होती है, तो उसके बाद आपको इसको रिन्यू कराना होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में कैंडिडेट पूछते हैं कि पेरेंटल प्रॉपर्टी काउंट होता है क्या, मतलब मेरे पापा के नाम पे कोई प्रॉपर्टी नहीं है लेकिन मेरे ग्रैंडफादर के नाम पे है, तो क्या वो काउंट होगा? देख, आपके, आपकी जो एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है वो इसमें काउंट नहीं होती है। तो अगर आपकी प्रॉपर्टी आपके ग्रैंडफादर के नाम पे है, आपके फादर के नाम पे नहीं है, तो आप EWS के लिए अप्लाई कर सकते हैं, प्रोवाइडेड आप बाकी सारी कंडीशंस को फुलफिल करते हैं। EWS certificate में Family Income की बात होती है और आपकी जो प्रॉपर्टी और आपकी जो प्रॉपर्टी काउंट होती है वो आपकी फैमिली की प्रॉपर्टी काउंट होती है, यानी कि आपके मदर, आपके फादर, आपके भाई बहन जिनकी एज 18 साल से कम है, आपके स्पाउस और आपके बच्चे जिनकी एज 18 साल से कम है। इसमें एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी काउंट नहीं होती, यानी अगर कोई प्रॉपर्टी आपके फादर के नाम पे नहीं है, आपके ग्रैंडफादर के नाम पे है, तो वो इसमें काउंट नहीं होगी। इसमें काउंट वही प्रॉपर्टी होगी जो आपके नाम पे होगी, आपके फादर के नाम पे होगी, आपके मदर के नाम पे होगी, आपके सिबलिंग्स यानी कि भाई बहन उनके नाम पे होगी या आपके बच्चों के नाम पे होगी, यही इसमें काउंट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें कैंडिडेट बताते हैं कि उनका ग्राउंड फ्लोर 730 स्क्वायर फीट का है और उनका फर्स्ट फ्लोर 810 स्क्वायर फीट का है, तो क्या वो EWS के लिए एलिजिबल है या नहीं। कंडीशन ये बोलती है कि जो आपका रेजिडेंशियल फ्लैट है उसका 1000 स्क्वायर फीट से फ्लोर एरिया कम होना चाहिए। आपका फ्लोर एरिया अगर आप क्यूमुलेटिव फ्लोर एरिया लेंगे ग्राउंड फ्लोर फर्स्ट फ्लोर का, तो ये 1000 स्क्वायर फीट से ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए आप EWS के लिए एलिजिबल नहीं होंगे।
दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपकी काफ़ी सारी क्वेरीज को क्लियर करेगा economically weaker sections के सर्टिफिकेट से रिलेटेड। अगर इसके बाद भी आपके मन में कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं, साथ ही साथ आप मुझे मेल भी कर सकते हैं, मैं आपकी क्वेरीज का रिप्लाई करूंगा और अगर ज़रूरत होगी तो मैं उसके लिए डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा जिससे कि आपको रूल्स की क्लैरिटी अच्छे से हो। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक करें और अभी तक आपने अगर मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि मैं इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोस आप लोगों के लिए लेके आता रहता हूँ। Friends, I wishing you very very best of luck. Stay safe, stay healthy and do take very good care of yourself. जय हिंद दोस्तों।